हाई एलोफेंट्स नमस्ते दोस्तों जब भी मोशन थोड़ा बहुत परिवर्थित होता है या गरम से ठंडा माहुल होता है उस समय हमें जुकाम लगना बिल्कुल ही आम बात है साथ ही किसी-किसी व्यक्ति को एलर्जी के कारण ठंडी हवा से एलर्जी होने कार जुकाम लग करने के बाद कुछ व्यक्तियों में गले में दर्द होना गले में खरास आना खासी आना और अभी के दिनों में बुखार आना जैसी समयश्या देखी गिए तो इसमें जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो किस-किस प्रकार के दवाईयां दी जाती जिससे कि प्रूवी त इसमें जो ब्रैंड है अलग अलग हो सकती यह पॉलर हो सकता है इसके दूसरी ब्रेंड भी आपको मिल जाए लेकिन इस को टेबलेट वह दी जा रही है इसके अलग जो दूसरी टेबलेट है वह डॉक्टर की चोईस की अकोडिंग एक पैंकेलर ता जो एंटी-पाइरेटि सिटमोर 325 मिलिगाम होता है और इसकी जो सबसे पॉपुलर रांड है वह जीरो डोल पी टेबलेट इसका प्रियोग लेते हैं तीसरी जो दवा है वो एंटीबाइटिक दवा है इसमें आप सभी इसको बहली बाती जानते हैं जिसका नाम में एजीत्रोमाइसिन 500 मिलिगाम की यह टेबलेट एजी नाम से तथा एजीत्राल नाम से आपको कहीं पर मिल जाएगी इस टेबलेट का प्रियोग मुखी रूप से जो गले के इंफेक्शन होते हैं उसको ठीक करने के लिए लिया जाता है और यदि कोई व्यक्ति है जिसको एजीत्रोमाइसिन से एलर्जी है वह नहीं ले पा रहा हो तो उसे सेफिक्जीम टेबलेट 200 मिलिगाम के दी जाती है या सेफुरोग्जीम 250 मिलिगाम के टेबलेट दी जाती है इन सभी का अल्मोस्ट एक जैसा ही रिजल्ट हाले के दिनों में मिल रहा है चोथी दवा है वह है कफ सिरफ ज्यादा तर जो कफ SGX इसके पॉपुलर ब्रेंड में तो यह तीन से चार अलग अलग दवाईयां दी जा रही है तो इन दवाईयों को कैसे दिया जाता इसको भी हम जान लेते हैं जो एंटी कोल टेबलेट जिसके बार हमने शुरुवात में जाना था इसे दिन में तीन बार एक गोली लेने के सला दी जाती है साथ जो एसी कलो फिनेक पेरासीटमोल को मिनेश की टेबलेट इसे नॉर्मल बुखार तता दर्द है बोडी में तो सुबह तता साम लेने के सला दी जाती है और जादा अगर समयश्य और यह बुखार बहुत जादा छोट नहीं रहो तो इसे भी दिन में त 325 मीलीगाम रहता है साथ ही एसी कलो पैराटरीट में भी जो पैरसीटमोल ए यह 325 मीलीगाम होता है तो तो टोटल 650 मीलीगाम ही परशीटमोल बॉडटी में एक ताइम पहुंशता है जो कि डोज है दिन में तीम बार देने पर भी यह 1155 लिव्लीगाम के लगवार के बfires ब में लिया जा सकता है और यदि किसी को एजित्रमाई से नहीं लेनी हो तो सिफिक जीम दोसों में लेगा हमकी टेबलेट या सेफू रोग जीम इन दोनों में कोई एक टेबलेट सुभे तता साम दिन में दो बार लेने के सलह दी जाती है और जो कोडी स्टार कथा कोरेक्स दी की जाती है उसको को थेकन देकर साथ में बलगम भी आ रहा तो उसको का एक्सपेक्टर विया जाए जिससे कि जो चाथी में कब जमावा बाहर निकला जा सके उसमें घुआ फैंटालीन गुआ फैंट सीन इसका इसका क्मपोजिशन होता है इसकी गर ब्रांड की बाद कि आ लेकिन जब आप एक समझ्या सामयने देखने के लिए दियक्ति जो हाइट बढ़ने लग जाती है पसीना विश्या आने लगता है तो उससे आप गबराएं नहीं अगर यह ज्यादा समझ्या हो रही तो शीरप को लेना बंद खरें और थोड़ी बहुत समझ्या हो रही है तो आप इसको लेते रहें एक दो दिन लेने के बाद नॉर्मल हो जाती है तो इस तरह सिक्सी डूस दी जाती है और जो इसका डिवरेशन रहता है कोल्ड में जब भी दवा दी जाएगी उसका जो समझ्या रहेगा वह पांस दिन ही रहता है पांस दिन से लगा अगर सांथ दि दिया जाता अगर ज्यादा नहीं होता है फिर अपने डॉक्टर से फिर से मिल आप जिससे की प्रोपर टीट्मेंट आपको दिया जा सके